एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, राजस्व लेखपाल परीक्षा 2022 के लिए हम जो सामान्य हिंदी के प्रैक्टिस सेट की सीरीज चला रहे हैं, उसका जो सेट नंबर पाँच है उसको आज हम यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो सामान्य हिंदी का सेट नंबर फाइव है, इसमें हमने कौन कौन से बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से आपको बताना है कि किस विलोम शब्द का जो युग्म है वो गलत है। आपको सही मतलब गलत विलोम शब्द का युग्म पहचानना है। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। तो आइए इस प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या दिया गया है? जड़। जड़ का विलोम शब्द क्या होता है? चेतन, बिल्कुल सही है। आकृष्ट का विलोम शब्द विकृष्ट होता है, बिल्कुल सही है। और शांत का, अशांत का यहाँ पे अनंत होगा, अनंत का होगा आपका शांत हो जाएगा, बिल्कुल सही है। यहाँ पे अनुग्रह का विलोम शब्द आग्रह दिया गया है जो कि बिल्कुल ही गलत है। अनुग्रह का आपका विलोम शब्द होता है विग्रह। तो इस प्रकार से ऑप्शन डी वाला जो है आपका विलोम शब्द का युग्म गलत दिया गया था। अनुग्रह का यहाँ पे हो जाएगा आपका विग्रह, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। दक्षिणायन का विलोम शब्द क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है। तो दक्षिणायन का विलोम शब्द आपका हो जाएगा उत्तरायण, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। दक्षिणायन का विलोम शब्द आपका होता है उत्तरायण, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। दोस्तों, सामान्य हिंदी की जो प्लेलिस्ट है मैंने बना दी है। अभी तक मैंने जितने भी चार सेट अपलोड किए हैं उनको मैंने उस प्लेलिस्ट में डाल डाल दिया है। तो अगर आपने हमारे प्रीवियस के चार प्रैक्टिस सेटों को सॉल्व नहीं किया तो उसको एक बार आप सॉल्व कर लीजिएगा। तो ये आज का भी जो सेट है उस प्लेलिस्ट में ऐड मैं कर दूंगा जैसे ये वीडियो अपलोड होगा। तो इस सेट को आपको डेली बेसिस पर कवर करते रहना है जब तक आपकी परीक्षा ना हो जाए लेखपाल की। आपकी संभावित डेट जो है उन्नीस जून को आ गई है, तो इसी उन्नीस जून को ध्यान में रखते हुए हम यह जो क्लास है डेली बेसिस पर आप तक पहुंचाया करेंगे। तो अगला प्रश्न आपके सामने है, यहाँ पे इसिप्त का विलोम शब्द आपसे पूछा गया है क्या होता है। तो इसिप्त का विलोम शब्द आपका हो जाएगा अनिसिप्त, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसिप्त का विलोम शब्द आपका क्या होता है? तो इसिप्त का विलोम शब्द हो जाएगा अनिस, तो इसको आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे अगला प्रश्न आपके सामने है, इसमें से आपको बताना कि कौन सा विलोम शब्द का जोड़ा सही है, इंपॉर्टेंट है। तो आइए देख लेते हैं। बर्बर का जो विलोम शब्द होता है वो सभ्य होता है, बिल्कुल सही है। अर्पित का यहाँ पे विमुख दिया गया, यह गलत है आपका। आलोक का अपकर्ष दिया गया, यह भी गलत आपका है। अस्तांचल का उत्तरायण दिया गया, यह भी आपका जोड़ा जो है गलत है। तो इस प्रकार से नीचे के तीनों जो जोड़े आपके हैं ये गलत दिए गए हैं तथा पहला ऑप्शन वाला जो जोड़ा आपका यहाँ पे सही दिया गया है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द क्या इस्तेमाल में लाया जाएगा आपको बताना है। यानी कि जो उत्तराधिकार में संपत्ति प्राप्त होती है उसके लिए एक शब्द क्या इस्तेमाल में लाया जाएगा।
तो उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा रिक्त, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। रिक्त जो है शब्द यह उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे सी बिल्कुल सही हो जाएगा। संध्या और रात्रि के बीच का समय क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो संध्या और रात्रि के बीच का समय आपका कहलाता है गोधूली। आप इसे याद कर लीजिएगा, संध्या और रात्रि के बीच का जो समय आपका होता है वह गोधूली कहलाता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा, गोधूली। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी के हिसाब से शुद्ध है, यानी कि वर्तनी के हिसाब से इसमें शुद्ध शब्द कौन सा है आपको बताना है। तो इसमें से वर्तनी के हिसाब से आपका जो शुद्ध शब्द है वह क्या हो जाएगा, तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। इसमें से आपके जो चारों शब्द हैं वर्तनी के हिसाब से यहाँ पे गलत दिए गए हैं। यहाँ पे शुद्ध शब्द आपका हो जाएगा क्या, तो आपका शुश्रूषा, शुश्रूषा किस प्रकार से लिखाता है, तो आपका जो ये वाला स होता है इस पे बड़ी उ की मात्रा और इसके बाद शुश्रूषा, तो इस प्रकार से जो आपका शुश्रूषा होता है यह शुद्ध वर्तनी का शब्द है। तो इसको सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया मात्रा का, इस प्रकार से लिखाता है आपका। आपका सौ पे आपका पहले छोटा उ होगा और उसके बाद आपका हो जाएगा स्र, स्र पे आपका बड़ा उ और सतकोण स हो जाएगा। इस प्रकार से आपका शुश्रूषा जो है लिखाता है। तो इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा, यह आपका शुद्ध वर्तनी है शुश्रूषा का, इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। शुद्ध और अशुद्ध पहचानने के लिए भी आपके एग्जाम में आएंगे। अगला प्रश्न आपके सामने, इसमें से अंताक्षरी दिया गया है, तो आपको बताना है कि अंताक्षरी का शुद्ध रूप इसमें से कौन सा है, यानी कि अंताक्षरी शुद्ध रूप से किस प्रकार से लिखी जाती है। तो अंत्याक्षरी, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी वाला जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अंताक्षरी जो है इस प्रकार से शुद्ध लिखी जाती है, यानी कि ऑप्शन आपका सी है यहाँ पे जो दिया गया वह बिल्कुल ही सही जवाब हो जाएगा। इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है और इसमें से आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है। तो आइए देख लेते हैं, और इसमें से आपका शुद्ध वाक्य क्या हो जाएगा। तो इसमें से केवल ऑप्शन बी वाला ही आपका शुद्ध वाक्य है, शब्द केवल संकेत हैं, यानी कि ऑप्शन जो आपका बी है यह वाक्य बिल्कुल ही शुद्ध है और बाकी जो आपके तीन ऑप्शन दिए गए वो बिल्कुल ही गलत हैं वाक्य। तो ऑप्शन बी वाला आप देख लीजिएगा, शब्द केवल संकेत हैं, यह बिल्कुल ही सही वाक्य है। अगला प्रश्न आपके सामने है, और अनुरक्ति शब्द के लिए कौन सा वाक्य वाक्यांश इस्तेमाल में लाया जाएगा आपसे पूछा जाए, यानी कि जो अनुर अनुरत अनुत्तरित, यहाँ पे अनुत्तरित शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश सही है इसमें से, तो जिसका उत्तर न दिया गया हो, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा, जिसका उत्तर न दिया गया हो इस वाक्य के लिए जो एक शब्द है वो इस्तेमाल में क्या लाया जाता है, तो अनुत्तरित, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, उपाहन का तद्भव यहाँ पे आपसे पूछा गया कि उपाहन का जो तद्भव है वो क्या हो जाएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो उपाहन, उपाहन का तद्भव आपका क्या होता है? प नहीं होता, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। उपाहन का तद्भव आपका क्या हो जाएगा? प नहीं, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम, यानी कि इसमें से आपको तत्सम शब्द की पहचान करनी है। तो इसमें से आपका तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे नासिका वाला है, यानी कि ऑप्शन जो आपका बी यहाँ पे दिया गया है वह बिल्कुल सही है। इसमें से नासिका जो है आपका तत्सम शब्द है, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा, नासिका। इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके सामने है वो है सधवा शब्द को वाक्य, सधवा शब्द के वाक्य को क्या कहा, यानी कि सधवा शब्द के लिए इसमें से कौन सा वाक्य इस्तेमाल में लाया जाता है। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो जिस स्त्री का पति जीवित हो, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, जिस स्त्री का पति जीवित हो उसके लिए सधवा शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, जिस स्त्री का पति जीवित हो उसके लिए एक शब्द इस्तेमाल में क्या लाया जाता है? तो सधवा, यानी कि ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। पृथ्वी से संबद्ध वाक्य के लिए एक शब्द क्या इस्तेमाल में लाया जाएगा? तो पृथ्वी से संबंध वाक्य के लिए एक शब्द आपका इस्तेमाल में क्या लाया जाएगा? तो पार्थिव आपका राइट आंसर हो जाएगा। पार्थिव जो शब्द है या किसके लिए इस्तेमाल लाया जाता है? तो पृथ्वी से संबंधित आपका होता है पार्थिव, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है, इसमें से आपको बताना है कि तत्सम से जो तद्भव शब्द बनाए गए हैं इसमें से कौन सा युग्म यहाँ पे सही है आपको बताना है, यानी कि सही युग्म का आपको चयन करना है। तो इसमें से आपका सही युग्म क्या हो जाएगा पहचानना आपको है। तो तत्सम से तद्भव बने सही शब्द युग्म का चयन हमको करना है। तो इसमें से आपका जो ऑप्शन ए वाला है कदली का केला हो जाता है, यानी कि कदली जो तत्सम इसका आपका तद्भव हो जाता है करेला, यानी कि ऑप्शन जो ए वाला है आपका बिल्कुल सही है। लेकिन आपके जो तीनों ऑप्शन दिए गए नीचे के ये आपके गलत युग्म हैं, यानी कि इनका युग्म जो है गलत दिया गया है। तो ऑप्शन ए वाला आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, कदली का केला, कदली का यहाँ पे करेला की जगह केला होगा, सॉरी यहाँ पे करेला की जगह केला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? करेला की जगह केला आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, कदली का केला होता है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है, यानी कि तत्सम शब्द की आपको पहचान करना है, इसमें से कौन सा तत्सम तद्भव है। तो इसमें से आपका तत्सम शब्द कौन सा है? तो इसमें से आपका जो दिया गया है कौन सा, अग्नि। अग्नि जो है आपका तत्सम शब्द है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा अग्नि, यानी कि ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, अग्नि आपका तत्सम शब्द है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद अग्नि का क्या होता है तद्भव, इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, और हाथ मलना, इस मुहावरे का सही मीनिंग आपको बताना है क्या होगा। हाथ मलना मुहावरे का सही मतलब क्या हो जाएगा, आपको कमेंट बॉक्स सॉरी इसका जवाब आपको देना है।
तो हाथ मलना जो मुहावरा होता है इसका मतलब क्या होता है? पछताना, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी दिया गया वो बिल्कुल सही हो जाएगा। हाथ मलना मुहावरे का सही मतलब होता है पछताना, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे क्या दिया गया है, ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद कर लीजिएगा। पेट में दाढ़ी का होना, पेट में दाढ़ी होना, इस मुहावरे का सही मतलब क्या हो जाएगा, यानी कि इस मुहावरे का सही अर्थ आपको पहचानना है। तो पेट में दाढ़ी होना इस मुहावरे का सही मतलब हो जाएगा बाल्यावस्था में ही समझदार हो जाना, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। बाल्यावस्था में ही समझदार हो जाना इसका सही अर्थ हो जाएगा किसका, तो पेट में दाढ़ी होना का, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है और एक तरफ आपको लोकोक्तियां दी गई हैं और एक तरफ आपका उनका अर्थ दिया गया है, तो इसमें से आपको बताना है कि किस लोकोक्ति का अर्थ इसमें से सही नहीं दिया गया है। तो आइए देख लेते हैं एक एक करके। पहली लोकोक्ति आपके सामने है, आगे कुआं पीछे खाई। इस लोकोक्ति का मतलब क्या होता है? दोनों ओर विपत्ति। तो यहाँ पे पहले का ही गलत दिया गया है, कुआं में कुछ जाना इसका अर्थ नहीं होता, इसका अर्थ क्या होता है? आगे कुआं पीछे खाई का मतलब होता है दोनों ओर विपत्ति। तो आप नोट डाउन कर लीजिएगा, <clears throat> इस लोकोक्ति का सही मतलब होता है दोनों ओर विपत्ति, इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा। वहीं अपनी करनी पार उतरनी, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ होता है? इस लोकोक्ति का अर्थ होता है स्वयं की मेहनत से लाभान्वित होना, तो सेकेंड वाला बिल्कुल सही है। प्रभुता पाई काही मद नाही, तो इस लोकोक्ति का क्या मतलब हो जाता है? प्रभुता पाई काही मद नाही, तो इसका मतलब होता है धन वैभव प्राप्त होने पर मनुष्य में घमंड आ जाता है। तो इसका वाला भी बिल्कुल सही है, सी वाला भी आपका बिल्कुल सही है। और धन वैभव प्राप्त होने पर मनुष्य में जो है घमंड आ जाता है, इस लोकोक्ति का सही मतलब है। इसके बाद सांच को आँच नहीं, इस लोकोक्ति का अर्थ होता है सच्चे व्यक्ति को डर किस बात का, इसे भी आप याद कर लीजिएगा। सांच को आँच नहीं मतलब इस, इस लोकोक्ति का अर्थ हो जाता है सच्चे व्यक्ति को किसी बात का डर नहीं होता है। तो इस प्रकार से ऑप्शन और बी, सी और डी आपके बिल्कुल सही थे, लेकिन आपका जो ऑप्शन ए वाला था बिल्कुल गलत दिया गया था। आगे कुआँ और पीछे खाई का मतलब सही होता है दोनों ओर विपत्ति का होना। जो नभ में चलता हो उसके लिए एक शब्द क्या इस्तेमाल में लाया जाएगा, आपसे पूछा जा रहा है कि जो नभ में चलता है उसके लिए एक शब्द का आपको इस्तेमाल करना है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो नभ में चलता है उसके लिए एक शब्द आपका इस्तेमाल में क्या लाया जाता है? खेचर, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। खेचर जो शब्द है यह किसके लिए इस्तेमाल लाया जाता है? जो नभ में चलता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसमें से आपको अशुद्ध, एक तरफ अशुद्ध वर्तनी दी गई है और एक तरफ आपको शुद्ध वर्तनी दी गई है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। तो आइए इस प्रश्न को भी सॉल्व कर लेते हैं। इस प्रकार के प्रश्न भी आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे।
तो पहला वाला क्या दिया गया है? भस्म। भस्म जो है आपका यहाँ पे अशुद्ध वर्तनी है, इसका शुद्ध वर्तनी क्या होता है? भस्म इस प्रकार से लिखा जाएगा। तो पहला वाला आपका बिल्कुल सही है। कुशासन यहाँ पे आपका गलत दिया गया, यहाँ पे कुशासन इस प्रकार से न लिखाकर किस प्रकार से लिखा था इसका शुद्ध वर्तनी? तो कुशासन आपका लिखाता है इस प्रकार से, कुसा छोटा सा यहाँ पे होता है, कुशासन जो है शुद्ध रूप से इस प्रकार से लिखा जाता है। तो ऑप्शन जो आपका बी वाला था वह यहाँ पे गलत दिया गया था, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, कुशासन किस प्रकार से लिखाता है। वहीं दीपिका इस प्रकार से सही, सही, सही लिखाता है, यानी कि ऑप्शन आपका सी वाला बिल्कुल सही है, दीपिका शुद्ध रूप से यहाँ पे लिखा गया है। क्लेश आपका यहाँ पे शुद्ध रूप से इस प्रकार से लिखा जाता है और आपका ए वाला भी बिल्कुल सही था, लेकिन आपका जो बी वाला ऑप्शन था कुशासन वाला वो गलत दिया गया था, सुमेलित नहीं था, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। कुशासन जो है इस प्रकार से शुद्ध रूप से लिखा जाता है। इसमें से एक तरफ आपको विलोम शब्द दिए गए और उनका आ, आ, मतलब विलोम शब्दों का जोड़ा दिया गया है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। बहुत ही ज़्यादा यह महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। तो असूया, असूया का जो विलोम शब्द होता है वो क्या हो जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो असूया का हो जाएगा अनसूया, बिल्कुल सही है। अनुरूप का विलोम शब्द क्या होता है? तो अनुरूप का आपका प्रतिरूप होता है, बिल्कुल सही है। व्यष्टि का विलोम शब्द क्या होता है? तो यहाँ पे जो व्यष्टि शब्द है इसका विलोम शब्द यहाँ पे क्या दिया गया है? तो व्यष्टि का यहाँ पे दिया गया है दृष्टि, जो कि बिल्कुल सही गलत है। यहाँ पे व्यष्टि का विलोम शब्द दृष्टि ना होकर क्या होता है? समष्टि। क्या होता है? तो व्यष्टि का सही विलोम शब्द आपका होता है समष्टि, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे गलत दिया गया था। और इसके बाद जारज का विलोम शब्द क्या होता है? तो जारज का आपका विलोम शब्द हो जाता है औरस। तो इस प्रकार से ए, बी और डी आपके बिल्कुल सही थे, लेकिन जो व्यष्टि का विलोम शब्द था यहाँ पे गलत दिया गया था। व्यष्टि का सही विलोम शब्द होता है समष्टि, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, अपाद मस्तक किसके लिए उपयोग में लाया जाता है? बहुत ही ज़्यादा यह महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। तो अपाद मस्तक किसके लिए इस्तेमाल में लाया जाता है? तो अपाद मस्तक जो है पैर से मस्तक तक, जो आपका वाक्य होता है पैर से मस्तक तक, इसके लिए जो एक शब्द इस्तेमाल लाया जाता है वो लाया जाता है अपाद मस्तक, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से कौन सा तद्भव शब्द है आपको पहचानना है। तो इसमें से तद्भव कौन सा है? तो कपास आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो कपास है यह आपका तद्भव शब्द है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही दिया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है जो कि लास्ट प्रश्न आपका है, मसृण का विलोम शब्द यहाँ पे आपसे पूछा गया, मसृण का विलोम शब्द आपका सही क्या हो जाएगा? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। तो मसृण का विलोम शब्द आपका क्या हो जाएगा? मसृण का विलोम शब्द आपका हो जाएगा यहाँ पे रुक्ष, रुक्ष, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, रुक्ष जो है आपका सही विलोम शब्द है मसृण का। तो दोस्तों इस प्रकार से जो प्रैक्टिस सेट नंबर यहाँ पे पाँच था उसको हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। I hope यह सीरीज आपको पसंद आएगी। तो इसका अगला भाग हम जल्दी अपलोड करेंगे, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.